Hello friends, welcome to EduHub online classes. मैं हूं जयंत। तो दोस्तों, आज मैं आपसे gram vikas adhikari से रिलेटेड एक जो अपडेट आया है उसके बारे में डिस्कस करूंगा। साथ ही अब मैं आपके लिए नया सेफ स्कोर डिस्कस करूंगा कि क्या सेफ स्कोर आप आपका रह सकता है, क्योंकि अब तो ये क्लियरली बता दिया गया है कि जो negative marking है वो प्री एग्जाम में, प्रारंभिक परीक्षा प्री एग्जाम के अंदर negative marking का कोई प्रावधान नहीं है। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने ही आपको ये चीज़ बताई थी कि 90% चांस यही है कि negative marking नहीं होगी, क्योंकि अगर बोर्ड के द्वारा जब सिलेबस जारी किया जाता है उसके अंदर मेंशन नहीं होता तो 90% चांस इसी बात को माना जाता है कि आपकी negative marking के बारे में अगर अपडेट नहीं है तो negative marking नहीं होगी। ये मैंने आपको सबसे पहले कहा था। मैंने आपको उसके लिए एग्जाम्पल भी दिया था कि आप जो स्टेनोग्राफर का एग्जाम है 2018 वाला, उसका भी नोटिफिकेशन चेक कर सकते हो। तो दोनों में सेम चीजें थी। तो अब जो है स्पष्ट और कर दिया गया है कि आपकी negative marking इसके अंदर नहीं होगी। कौन से एग्जाम में? प्री एग्जाम के अंदर। तो नो डाउट जब मैंने आपको बताया था अपनी cut off के बारे में या सेफ स्कोर के बारे में, मैंने कहा था कि 60 से 65 वाला बंदा जो है वो सेफ रहेगा। लेकिन अब आपको पता है कि इसमें negative marking नहीं है, तो negative marking नहीं होने की वजह से बच्चे क्या करेंगे, अब पूरे के पूरे क्वेश्चंस को अटेंड करेंगे, सारे क्वेश्चंस अटेंड करके ही आएंगे। तो उस केस में क्या हो सकता है, आपकी cut off कहां तक जा सकती है? तो उस केस में दोस्तों आप मान के चलो, जब भी किसी भी एग्जाम के अंदर negative marking अगर नहीं होती है तो आप जो है 80 स्कोर करने का सोचो, 75 से लेकर 80 नंबर स्कोर करने का आपका टारगेट होना ही चाहिए, क्योंकि अगर किसी एग्जाम में negative marking नहीं है तो उसका सेफ स्कोर 75 तो रहेगा ही रहेगा, 75% तो रहेगा ही रहेगा। तो आप जो है 75 से 80 के अंडर जो है आप अपना सेफ स्कोर समझ सकते हैं फ्रेंड्स। तो मैंने आपको एकदम क्लियरली ये बात बता दी है। एग्जाम आपका टाइम पर होगा, किसी भी अफवाह पर मत जाइए। 75 से 80 के अंदर जो है स्कोर कवर करने का टारगेट बना के रखें, तभी आप जो है जो मेंस एग्जाम के लिए सेलेक्ट हो पाएंगे। Thank you friends, have a nice day, bye bye.